Hello friends, welcome back to Sonika kitchen.
यदि आपने बिना चीनी के हेल्दी और टेस्टी रबड़ी खानी हो तो आप इस वीडियो को ज़रूर पूरा वॉच करना। ये बहुत ही गाइस टेस्टी लगेगी। सच में आप एक बार नहीं, इसको बार बार बना के खाओगे। खजूर और ड्राई फ्रूट की रबड़ी बनाने के लिए ये मैंने ड्राई फ्रूट लिया है। ड्राई फ्रूट को आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन खजूर आप ज़्यादा डालेंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो मैंने ये सात दाने खजूर के लिए हैं जो कि बहुत अच्छा टेस्ट देंगे। एक मुट्ठी मैंने बादाम लिया है, एक मुट्ठी मैंने पिस्ता लिया है और एक मुट्ठी मैंने काजू टुकड़ा लिया है। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रबड़ी बनेगी। तो एक कढ़ाई को हम मीडियम फ्लेम पर रखेंगे, उसमें एक चम्मच से थोड़ा कम हम देसी घी डालेंगे। और जो हमने ड्राई फ्रूट लिया था, काजू, पिस्ता, बादाम पहले हम उसे 20 से 25 सेकंड तक के लिए अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यानी कलर ज़्यादा चेंज नहीं करेंगे, लो फ्लेम पर बस फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें खजूर डाल देंगे। इस रबड़ी को हेल्दी बनाने के लिए मैंने इसमें खजूर का इस्तेमाल किया है, जो कि बहुत अच्छा टेस्ट देगा। और एक गिलास अब हम इसमें दूध डाल देंगे। यानी खजूर डालने के 20-25 सेकंड बाद ही हम इसमें एक गिलास दूध डाल देंगे। फिर इसको हम हिला देंगे। थोड़ा सा इसमें केसर डाल देंगे, जिससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दूध को हम थोड़ा गाढ़ा करेंगे, यानी मीडियम टू लो फ्लेम पे रख देंगे। दूध जब रिड्यूस हो जाएगा तो ये रबड़ी का टेक्सचर बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए, दूध में उबाला आ चुका है और दूध को अभी हम पकाएँगे पाँच से दस मिनट पर। और ये मैंने मिल्क पाउडर के टेन टेन रुपीज़ वाले दो पैकेट लिए हैं, उसे ऐड किया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे ऐड कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। रबड़ी में थोड़ा मावा टेक्सचर के लिए मैंने इसमें मिल्क पाउडर ऐड किया है, इसलिए खजूर मैंने थोड़े इसमें कम यूज़ किए हैं, यानी मैंने इसमें खजूर जो है सात दाने ऐड किए हैं। मिल्क पाउडर भी मीठा होता है और खजूर में भी मिठास होती है, इसलिए आप दोनों चीज़ों को अपने मिठास के अकॉर्डिंग ही आप इसमें ऐड करिएगा। यदि आप खाली खजूर से भी ये रबड़ी बनाएँगे तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। गाइस, सच में बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी ये बनती है, आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो ये देखिए, दूध जो है रिड्यूस हो गया है, फ्लेम को अब हम ऑफ़ कर देंगे और अब इसे रूम टेम्परेचर पर हम ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए, रबड़ी जो है ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी हो गई है। आप देख रहे होंगे कितनी गाढ़ी हो गई है। ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। इसे हम हम मिक्सी में डाल देंगे, फिर थोड़ा सा दूध लेके उसी कढ़ाई में इसमें ऐड कर देंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया टेक्सचर आ रहा है इसका, रबड़ी का।
लो फ्लेम पर मैंने आधा किलो दूध रखा हुआ है करने के लिए। तो ये देखिए दूध में भी उबाला आ चुका है और अभी इसे दो तीन मिनट तक और काढ़ेंगे। जब दो तीन मिनट हो जाएँगे, उसके बाद इसमें हम इलायची पाउडर ऐड कर देंगे। इलायची पाउडर ऐड करने से बहुत अच्छी खुशबू आएगी और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आएगा। और दूध को अब हम हिला देंगे और आप देख रहे होंगे दो तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम ड्राई फ्रूट की पेस्ट ऐड कर देंगे, यानी खजूर और काजू बादाम की पेस्ट ऐड कर देंगे। अब इसी में से दो कड़छी दूध लेके हम मिक्सी में डाल देंगे। जो मिक्सी में पेस्ट लगी रह गई होगी ड्राई फ्रूट की, उसे हम दूध में हिला के इसमें ऐड कर देंगे। फिर इसे हम अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। पेस्ट डालने के बाद हम इसको लो फ्लेम पर थोड़ा काटते रहेंगे। तो दूध को मैंने लो फ्लेम पर रख दिया है और ये देख रहे होंगे आप, दूध में जो है बॉयल्ड आ रहे हैं। और जब 10 मिनट हो जाएँगे तो आप देख रहे होंगे दूध थोड़ा सा रिड्यूस भी हो गया है और अभी भी मैंने लो फ्लेम ही करी हुई है। इसका टेक्सचर इतना चेंज हो जाता है कि दिखने में बहुत ही टेस्टी लगता है गाइस। मुंह में पानी तभी आने लगता है जब इसमें बॉयल्ड आने लगते हैं, गाढ़ा गाढ़ा एकदम दूध आता है। आप इसको हिलाते जाएंगे, ऊपर से जो मलाई आती जाएगी इसमें मिक्स करते जाएंगे। तो ये देखिए दूध हो गया है गाढ़ा और अब फ्लेम को हम कर देंगे ऑफ, क्योंकि आप देख रहे होंगे करछी भी अच्छे से कोट हो रही है। हमें बस यही कंसिस्टेंसी चाहिए रबड़ी के लिए, ना ज़्यादा थिक ना ज़्यादा पतली। तो अब इसे हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा करके फ्रिज में रख देंगे। तो ये देखिए इसको मैंने एक सर्विंग बॉल में डाल दिया था और फॉयल पेपर से ढक के फ्रिज में रख दिया था। यानी फ्रिज में इसे रखे हुए दो घंटे हो गए हैं और अब मैं इसका वीडियो शूट करके आपको दिखा रही हूँ दो घंटे बाद का। और आप ये देखिए रबड़ी कितनी थिक हो गई है और भी बहुत ही डिलीशियस रबड़ी बनती है गाइस, सच में बाज़ार से भी ज़्यादा टेस्टी ये रबड़ी बनेगी। मैंने पहले भी कई रबड़ी की वीडियो अलग-अलग फ्लेवर में आपसे शेयर करी हुई हैं, आप उन्हें भी फुल वॉच कर सकते हैं, वो भी बहुत डिलीशियस बनेगी। अब इसके ऊपर हम बादाम गार्निश कर देंगे जो कि दिखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे। और ये देखिए ये मैंने जो खजूर इसमें ऐड किए थे दूध में, तो थोड़े खजूरों के मैंने छोटे-छोटे नाइफ से पीस काट लिए थे। ये बहुत ही अच्छा टेक्सचर देते हैं। जब हम इसकी बाइट खाते हैं रबड़ी की और मुंह में खजूर का पीस आता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट लगता है। I hope कि ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक व सब्सक्राइब का बटन ज़रूर प्रेस करिएगा और हाँ, बेल का बटन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे आने वाली हर नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। एंड टेक केयर, जय माता दी। और आप भी ऐसे हेल्दी चीज़ों का एंजॉय करते रहें।